हेलो दोस्तों कैसे आप लोग उमीद करूंगा अच्छे ही होंगे आज है हम घोसी में जो कि घोसी का इस्टेशन देख रहे हैं आप यहां पर कोई ट्रेन नहीं आती है लगबग लगबग आपको हम बता दे आप पहले इस्टेशन पूरा देख लिजी अभी बन रहा है लेक अबये हैं कि बने गएए अच्छा ट्रेन मतलब यह कब से बंदैं कितने ट्रेन चलती जो की इंदारा से दोरीगाट के लिए चलती ती वह भी फांक छे साल से बंद ऐसका काम वां तरिके से पीर देख सकते हैं अब काम चले इधर कोई प्लेटफार्म वह अधर प्लेटफार्म है यह पटरिया भी बीची नहीं है लेकिन पांच साल पहले अचाये बता पहले जो चलता था त्रेन कितने बोगी का ट्रेन चलता था देखिये शिफ्टिंग वाई से संड़े के गेट बन करता था इसा भी ऐसा वह है कि उतर के जाए फिर सामने हम देख सकते हैं उधर क्रासििंग इसके बाद बैठता था था फिर सभार भर भरता इसके बाद जाता था धेख सकते इदर बताईए यहां का ट्रेन एक ही बोगी चलता था पॉघले सरोकार थे युश्च टाइम की बात बता रहें के बने के बाद चलते हैं उसमें दोहरी घाट जाते थे घुंशी से दोहरी घाट एक चलते तो यह आप समय सकते पॉघले एक त्रेन इंजन इंजनी रहता की ए आपना पता त्वहट सकते हैं किस तरफ लोग जाते होंगे दोरी-घाट और इस तरफ यात्रा करते होंगे अच्छा टिकट किता था तीकट 5 रुपे था यहां से गोसी के लिए देख लो बाइया केवल पांच-पर में दुनिया बर का में तो अपना नमोह बता दो मेरा नाम सादिक निजामी है गोशी से गोशी से है भाई गोशी वाले हैं इस्टेशन पर गूमने आएते अब देख सकते हैं अब इधर गोशी का स्टेशन बन रहा है यह मौव जिले में आता है गोशी जस्ट मौव से करीब 20-25 किलो मिटर दूर है गोशी तो आपको और जो भी है समान आप देख सकते हैं इधर रेलेवे का ही जमीन है और आप देख सकते हैं उधर रेलेवे मतलब फाटक है वहां से जो ड्राइवर था आता था और उतर के खुद फाटक बन करता था इसके बाद वह अपना ट्रेन जो था अपना लेके जाता था पूरा देख सक हुआ है भोसी आप पूरा देख सकते हैं और देख सकते हैं इधर कुछ लकड़िया भी रखी हुई है जो की जो पटरिया बिछाई गए थी उसे निकाल दिया गया है कि जब तक बनेगा एक ही ट्रेन आती थी इसके लिए लग रहा है कि कब तक बनेगा यह तो हमें पता नही तो चलिए यहीं वीडियो समाप्त करते हैं वीडियो कैसा लगा आप लोग कमेंट करके जरूर बताइएगा अगर हमारे चैनल पर नहीं है तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लिए बेल आइकन प्रिस कर लिएगा जय हिन जय भारत